नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Kb electrical maintenance में। दोस्तों aajke video में हम आपको बताने वाले हैं कि इस प्रकार की जो चौक होती है, ब्लास्ट होती है, उसके कनेक्शन को कैसे करें, क्योंकि ये जो टर्मिनल होते हैं इसके, इस पर टर्मिनल पर कोई भी मार्किंग नहीं है कि किस जगह पर हमें कौन सा वायर कनेक्ट करना है। और दूसरी जो चौक होती है उस पर मार्क रहता है कि किस जगह पर हमें कौन सा वायर कनेक्ट करना है। तो देखिए ये वाली जो चौक है और ये लगी होती है हमारी ये sodium vapour lamp है, इस वाली जो लैंप होती है इस पर ये लगी होती है। ये एक 250 वाट की sodium vapour lamp है। तो इसमें हमें देखना है कि किस वायर को हमें किस जगह पर कनेक्ट करना है। जो पुरानी चौक आती थी इस प्रकार की, उस पर टर्मिनल पर लिखा होता था कि किस जगह पर हमें कौन सा वायर कनेक्ट करना है। तो इस पर हमारे तीन पॉइंट होते हैं, एक तो चौक होती है, एक इग्नेटर होता है और एक ही हमारे ये बल्ब होता है जो होल्डर में लगा होता है। और अगर कैपेसिटर लगा हो तो ठीक है, नहीं तो बिना कैपेसिटर के भी हम इसके कनेक्शन को कर सकते हैं। तो देखिए जो हमारी ये चौक होती है, ब्लास्ट होती है, इस पर ये टर्मिनल पर कोई भी मार्किंग नहीं है, इस पर मार्किंग नहीं है जिससे हम कनेक्शन कर पाएँ। और दूसरी चौक होती थी उस पर कनेक्शन ये टर्मिनल पे उस पर ही कनेक्शन लिखे होते थे, उसके सामने लिखे रहते थे। तो इस पर कन्फ्यूज़न ज़रूर रहती होगी कि इसके कनेक्शन को कैसे करें। तो देखिए ये जो ब्लास्ट है इसके टर्मिनल है और इसके जो दो सर्किट डायग्राम बने हैं, तो हम किसी एक सर्किट डायग्राम को देख के इसके कनेक्शन कर सकते हैं। तो जब देखेंगे यहाँ पर 240 जो सप्लाई दिखा रही है, ये पॉइंट है वो ब्लैक ब्लैक दिखा रहा है, तो वो ये पॉइंट है, यहाँ पर हमें देखना होगा। तो इस पर जो मेन सप्लाई को देना होगा, लाइन को देना होगा, तो यहाँ पर देखेंगे जो सर्किट डायग्राम में देखेंगे हम, और यहाँ पर देखना कॉमन के साइड ब्लैक ब्लैक वो है, तो ये कॉमन टर्मिनल हो गया ये वाला। और उसके बाद 220 पर ये ब्लैक ब्लैक है, तो यहाँ पर ये वाला जो टर्मिनल है वो हमारा 220 का टर्मिनल हो गया है। तो इसी हिसाब से हमें इसके कनेक्शन करने हैं। तो सबसे पहले देखेंगे जो लाइन है, यहाँ पर जो लाइन वायर जा रहा है वो 240 नंबर सप्लाई में जा रहा है, तो यहाँ पर ये 240 नंबर हमारा टर्मिनल हो गया है। तो हमारी जो मेन सप्लाई आएगी वो हमें इस पर कनेक्ट कर देनी होगी। और उसके बाद जो इग्नेटर होगा, हमारे पास इग्नेटर होगा, तो इग्नेटर का जो हमारा पीला वाला वायर जाएगा वो हमारे चौक के 220 नंबर सप्लाई में कनेक्ट हो रहा है। 220 नंबर जो कनेक्टर होता है उसमें कनेक्ट होगा, तो 220 नंबर कनेक्टर हमारा ये है। तो इस पर हमें जो इग्नेटर है उसका पीला वाला वायर है वो कनेक्ट कर देना होगा। और उसके बाद ये जो कॉमन कनेक्टर होता है, देखना ये जो लैंप लगी हुई है, जो होल्डर लगा हुआ है, तो चौक से एक वायर होल्डर में जाएगा, तो वो हमारा जाता है कॉमन से। तो जो कॉमन टर्मिनल है वो हमारे ब्लास्ट में ये वाला होगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए जो ब्लैक ब्लैक पॉइंट बना हुआ है वो कॉमन पर इधर बना हुआ है, तो ये हमारा कॉमन टर्मिनल हो गया है।
तो यहाँ पर जो हमारा होल्डर है उसका एक वायर हमें यहाँ पर कॉमन टर्मिनल से कनेक्ट कर देना होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप इस चौक के कनेक्शन कर सकते हैं। जहाँ जहाँ पर ब्लैक है तो वो जो टर्मिनल है वो वही टर्मिनल है, तो आप वहाँ देख लेंगे सर्किट डायग्राम में और कनेक्शन को कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप इसका प्रैक्टिकल वीडियो देखना चाहते हैं कि sodium vapour lamp के कनेक्शन कैसे किए जाते हैं, तो उसके लिए हमने एक वीडियो बनाई हुई है जिसमें हमने बिल्कुल सिंपल तरीके से बताया है कि sodium vapour lamp के कनेक्शन कैसे किए जाते हैं, वो भी प्रैक्टिकल। तो अगर आप वो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हम उसका लिंक दे देंगे, आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही।